अरशद भाई सुसाइड करने जा रहे थे गुर्बत की वजह से।
हैं वो आम आप तो तय चीज़ लेने तले। <laughs> तो उसने ना उस पर रिएक्शन दिया, अबे मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे। पहले मैं एक फैक्ट्री थी, उधर मैं ठेकेदार था। मैंने हारमोनियम खुद सीखा आठ साल लगा के, राग रागनियों से मैं अब भी वाकिफ। उस वक्त ये ज़हन में था कि मेरी बेटियां भी बड़ी होंगी, वो भी मेरे साथ काम करेंगी, सिंगर बनेंगी।
पापा जी।
<laughs> दुआ तंग करती है रील के वक्त, जब हम शूटिंग करते हैं उस वक्त।
ठीक है।
इसकी रील बनाना हमारे लिए मुश्किल होता है। कभी किसी दरख्त के पीछे छुप जाती है, कभी कहीं चली जाती है, कभी कहीं चली जाती है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, before we start this podcast एक छोटी सी बात जो क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। जब मैंने पॉडकास्ट कंप्लीट किया अरशद भाई के साथ, तो बहुत से लोगों ने कहा कि आपने अरशद भाई के उस डार्क फेस के बारे में बात क्यों नहीं की जब अरशद भाई सुसाइड करने जा रहे थे गुर्बत की वजह से। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि वाकई इतनी गुर्बत थी कि वो अपने बच्चों को लेकर सुसाइड करने चले गए। तो फिर मैंने उनको कॉल करके पूछा कि आपने उस बारे में बताया क्यों नहीं अपनी लाइफ के उस फेस के बारे में, तो उनका क्या कहना था इस वीडियो मैसेज में देखिए।
मैं भी बाकी वीडियो क्रिएटर की तरह एक वीडियो क्रिएटर हूँ। जिस तरह आप लोगों ने फिल्मों में देखा होगा कि एक हीरो मर जाता है, विलन मर जाता है और अगली फिल्म में वो फिर आ जाते हैं, क्योंकि उस फिल्म में, ड्रामे में एक पैगाम दिया जाता है और सारे इस बात को समझते हैं। इसी तरह मैंने भी इसी वीडियो में कहा था कि फिर मैंने वजीर आजम साहब को कॉल की। किस वजीर आजम साहब को मैंने कॉल की थी? किसी को भी नहीं, क्योंकि हमारे मुआशरे में ये सारी चीजें होती आ रही हैं। तो ये वीडियो मैंने भी एक मैसेज के तौर पे बनाई थी, वरना इस तरह की कोई बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि हमारे दीन में, इस्लाम में खुदकुशी करना बिल्कुल हराम है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to witty talk. और आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, इसकी वजह ये कि आज का बहुत ही स्पेशल एपिसोड है जिसमें हमें ज्वाइन किया है हमजा भट्टी ने और all the way from Sialkot Arshad reels ने, सॉरी अरशद भाई ने। <laughs> और साथ हमारे साथ मौजूद है the legend, जो कि आज मतलब सेंसेशन है भाई, सोशल मीडिया की सेंसेशन। दुआ के लिए ज़रा जोरदार तालियां हो जाए यार। तो एटीट्यूड चेक करें ज़रा बच्चे का। <laughs> अरशद भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आप इतनी दूर से इस्लामाबाद आए हमारे पास और आपका मोहब्बत है कि आपने जो है ना हमें टाइम दिया। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि आपको कैसा फील होता है एकदम से लाइक गांव से उठकर अचानक इतना रिकग्निशन मिल गई वर्ल्ड वाइड, ऐसा नहीं सिर्फ पाकिस्तान में, वर्ल्ड वाइड, और कैसा महसूस होता है आपको?
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना ये फेम देख के
जी जी, थोड़ा करीब कर लीजिए इसको,
और बच्चों से इतना जो लोग प्यार करते हैं, ये चीज़ देख के एक तो खुशी होती है और दूसरा बहुत हैरान होता कि क्योंकि हम जिस जगह पे रहते हैं ना, वो देखा जाए तो ना शहर है ना गांव है, बल्कि खेत हैं।
जी जी, हम्म, हैरान होते हैं आप हम्म। हम्म।
और खेतों में सिर्फ हमारे हम अकेले लोगों का घर।
और इतनी दूर दराज वीराने वीरानों में रहने वाले लोग मशहूर हो जाएं, लोग प्यार करने लग जाएं दुनिया भर में, और छोटे छोटे ख़ासकर बच्चों को।
हाँ। <laughs>
ये हैरान करने वाली बात है। अभी दो साल और दस माह की है दुआ, तो ये हैरान कुन चीज़ है। तो बस जैसी भी इसकी शरारतें हैं या जो भी ये काम कर रही है मेरे साथ, अपने पापा के साथ, और हमने जो भी काम किया, तो मैं मैंने यकीन माने अपने कोई भी चैनल मैं अपना नहीं कभी देखा सिवाय यूट्यूब के, वो भी थोड़ा बहुत।
हम्म। अच्छा, इंस्टाग्राम का आपको पता ही नहीं है?
मुझे अपने तो टिकटॉक का भी पता नहीं है, फेसबुक पर भी नहीं पता कि क्या चल रहा है, कैसे कमेंट्स आ रहे हैं, वीडियो।
अच्छा, अच्छा, मेरे ख्याल में इनकी कामयाबी का राज ये भी है कि ये कमेंट्स नहीं पढ़ते। <laughs> है ना?
<laughs> एग्जैक्टली, कमेंट।
हाँ नहीं नहीं।
एग्जैक्टली, क्योंकि कमेंट्स समटाइम बहुत ड्रेनिंग होते हैं, ठीक है?
तो ये ये आपने इधर बुलाया ना, तो काफ़ी देर से लोग बुला रहे हैं, हम नहीं जाते। तो माजिद भाई ने, मैं आपको थोड़ा बहुत जानता था सोशल मीडिया पे, एक दो बार मैंने देखा वीडियो, तो आप न जो ना अपने फेस से ही लगते थे कि ये सीरियस आदमी है, अच्छे आदमी है।
जी जी। हम्म। जी जी जी। जी। <laughs>
तो मुझे लगा कि इनको मिलना चाहिए। तो एक गांव से, बल्कि गांव भी नहीं है, खेतों से उठ के इधर इस्लामाबाद आ जाना और ये सुनने को मिलना लोगों से कि आप बहुत मशहूर हैं, तो हमें इस चीज़ का अंदाज़ा भी नहीं कि हम मशहूर हैं।
<laughs>
तो ये चीज़ थोड़ा हैरान करती है और ख़ुशी देती है माशाअल्लाह।
अरशद भाई, और इसी पे मैं बिल्ड ऑन करूँगा और मैं हम लोग जानना चाहते हैं, और बल्कि मैं नहीं कि हम सारे ही लोग जानना चाहते हैं कि ये यूट्यूब की जर्नी का आगाज़ कैसे हुआ और क्यों हुआ रादर।
मेरे छोटे भाई माजिद हैं, तो वो मेरे ज़हन को जानते थे, थोड़ा मेरा ज़हन क्रिएटिव था और बहुत से शोबों में मैंने जब भी कुछ भी करना चाहा, मैंने अच्छा किया माशाअल्लाह।
हम्म। हम्म।
और इस पे अच्छा किया या नहीं, ये मुझे इस चीज़ का थोड़ा अंदाज़ा नहीं, लेकिन आप लोगों के प्यार से थोड़ा लगता है कि अच्छा चल रहा हूँ। तो मेरा ज़हन थोड़ा ये क्रिएटिव था, थोड़ा मैं थोड़ा ज़हीन था, और बच्चों से या अपनी बेगम से या और दोस्तों से मैं काम लेना जानता हूँ और जानता था।
हम्म।
तो माजिद भाई ने मशवरा दिया कि आप ना यूट्यूब पे आएँ या सोशल मीडिया को यूज़ करें, रील बनाना शुरू करें, ये स्टोरी। तो फिर उस पर मैंने आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप काम करना शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज काफ़ी बेहतर है।
अच्छा, माजिद भाई का आपने जिक्र किया है, माजिद भाई से हम कौन, अच्छा इनका जो इंस्टाग्राम है, इनका सोशल मीडिया सब कुछ जो है ना माजिद भाई देखते हैं। तो माजिद भाई के थ्रू हमें पता चला एक बड़ी राज की बात कि आप शुरू से ही आपकी माशाल्लाह दाढ़ी नहीं थी, दाढ़ी अब आपने अभी रखी, पहले आप क्लीन शेव होते थे और कुछ आपका इंडस्ट्री, शोबिज़ इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रहा है।
जी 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 जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
<laughs> उसके बारे में थोड़ा सा बताइए हमें।
शुरू शुरू में तकरीबन आज से तकरीबन चौदह पंद्रह साल पहले तकरीबन इतना ही है।
हम्म, अभी वैसे सॉरी आपकी एज कितनी?
अभी मेरी तकरीबन एज है थर्टी नाइन है या थर्टी एट है तकरीबन इतनी।
अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कंटिन्यू।
तो शेर व शायरी का शौक़ था मुझे, हाँ, तो सिंगिंग का भी था।
अच्छा। <laughs>
तो इसके लिए बाकायदा मैंने हारमोनियम खुद सीखा, आठ साल लगा के, राग रागनियों से मैं अब भी वाकिफ़।
अच्छा।
तो कंपोजिंग अच्छी कर लेता था अपने लिखे हुए गानों की, गीतों की, गज़लों की। तो फिर मेरा दिल किया कि मैं लाहौर जाऊँ उधर अपने वॉल्यूम की रिकॉर्डिंग के लिए। फिर उधर मेरी काफ़ी अच्छी दोस्तों से मुलाकातें हुई। फिर उन्होंने मुझे टाइम भी दिया, आठ दिन के बाद आप आ जाएं इंशाअल्लाह रिकॉर्डिंग होगी। फिर माजिद भाई ने बीच टांग अड़ाई। वो उन्होंने किसी मौलाना साहब थे हज़रत, अल्लाह जज़ाए खैर दे उन्हें, उनका मुझे बयान दिया। मैंने बयान सुना तो बस सब कुछ चेंज कर दिया।
अच्छा।
वो सारी चीज़ें, वो जो गाने थे, गज़लें थी, गीत थी, पोइट्रियाँ थी, वो सारी मैंने ठप कर दी, कुछ जला दी।
अच्छा।
और फिर वो सारा वो हारमोनियम जो थी, इस तरह के म्यूज़िक, तबला वगैरह मैंने सारी चीज़ें रखी हुई थी म्यूज़िक।
ये आपके पास पड़े हुए निशानी बाय the way?
नहीं, वो मैंने वो क्रिश्चियन लोग थे, क्रिश्चियन टाउन में रहा करते थे सियालकोट में, तो फिर सारी चीज़ें उन्हें दे दी।
छानबोरी पे <laughs> अच्छा। अच्छा, में। अच्छा।
शायद वो ये इंटरव्यू सुने तो उनको याद आ जाए।
ठीक है, सही आपने कहा चलो
हाँ, तो वो सारी चीज़ें जो थी मैंने किसी को दे दी।
अच्छा, अच्छा, ज़बरदस्त।
तो फिर वो सारी ज़िंदगी मैंने वो चेंज कर दी। फिर इस तरफ आ गए, उलमा को सुनना शुरू हुए। फिर आहिस्ता आहिस्ता आज तकरीबन मेरा ख्याल चौदह पंद्रह साल बाद जो है माजिद भाई ने फिर मशवरा दिया, जिस तरह वो मौलाना साहब को सुनाया कि आप इस तरह जो है ना काम शुरू करें।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हम्म।
तो वो जानते थे कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं करता रहता था सोशल मीडिया के अलावा। घर में वो मुझे जानते थे मैं बना सकता हूँ और बनाता रहता था।
हम्म।
अपलोड हम नहीं भी करते थे।
हम्म, हम्म।
तो फिर करते करते आज माशाअल्लाह अच्छा कुछ बेहतर होना शुरू हो गया।
हम्म।
तो ये सारी स्टोरी थी।
अच्छा, आपको कितने परसेंट चांस जब आपने बनाना शुरू किया, आपको कितने परसेंट लगता था यार मैं इसमें कामयाब हो जाऊंगा? क्योंकि आमतौर पर बहुत सारे यूट्यूबर्स होते हैं वो यूट्यूब देखा देखी शुरू कर लेते हैं, ठीक है, दो तीन महीने बाद जब देखे व्यूज़ नहीं आ रहे, मज़ा नहीं आ रहा, तो वो उसको बंद कर देते हैं, राइट?
हाँ जी, हाँ जी।
सो आपको क्या अपने ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन था या कुछ ऐसा था कि मैं कर सकता हूँ इसलिए आपने शुरू कर दिया?
मैं हकीकत बात बताऊँ, ये कोई फ़ख्र नहीं है। वैसे मुझे सौ में से अठानवे परसेंट लगता था कि हम कामयाब होंगे और दो परसेंट शक था कि शायद कभी नहीं भी होते।
बड़ी बात है। हाँ।
तो अठानवे परसेंट ये यकीन था कि इंशाअल्लाह अल्लाह मदद फरमाएंगे।
हम्म।
तो अच्छा काम करने की कोशिश की, अल्लाह ताला ने मदद फरमाई।
एक चीज़ जो मैं आपसे जानना चाहूँगा, एक तो ऑब्वियसली मैं थोड़ा सा मुझे बड़ा है ये कि मैं आप जानूँ कि आपने कब स्टार्ट किया, कितना टाइम लगा आपको इवेंचुअली कि एक टाइम ऐसा है जब आपने कहा हाँ मैं इस चीज़ को आगे लेके चल सकता हूँ, और मोर इम्पोर्टेंटली आपका जब आपने बात की कि आपका सारा फोकस इस्लामिक, एक बिग चंक आपका इस्लामिक कंटेंट की तरफ होता है, तो उसके पीछे जो है वो क्या स्टोरी है?
हाँ। ये तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह हमने गुज़श्ता रमज़ान मुबारक में शुरू किया था ये काम।
सब सबकी अच्छा, मेरी मेरी जर्नी भी रमज़ान से शुरू हुई थी, इसकी
ओह भाई।
हाँ।
मेरे भी रमजान से स्टार्ट हुई थी, ये बहुत बाबरकत महीना है, सब लोग सब लोग ना रमजान में स्टार्ट
भी रमज़ान से।
हाँ।
करेंगे।
ये सीजन है कंटेंट क्रिएटर का भी सीजन है ये।
प्लीज प्लीज प्लीज।
हाँ, इसीलिए शायद थोड़ा बरकत भी है इसमें। तो अर्निंग के हवाले से भी है माशाअल्लाह।
हाँ।
<laughs> तो हाँ जी, हाँ जी।
इससे बेहतर कौन जानता होगा?
तो ये मेरे ख़्याल में रमज़ान की बरकत से थोड़ा काम आसान अ, काम करना भी थोड़ा आसान है हमारे लिए। ये बच्चे हैं, आप जानते हैं बच्चों से काम लेना बहुत मुश्किल है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो थोड़ा ये दुआ तंग करती है रील के वक़्त जब हम शूटिंग करते हैं उस वक़्त, वो कहा ये तंग नहीं करती।
अभी जब जब से आई है ना दुआ, हमने एक दफा भी नहीं देखा ये तंग कर।
तो
हाँ, मोहम्मद ने हमारे नाक में दम किया हुआ है।
हाँ, मुहम अ, मोहम्मद 24 घंटे।
मोहम्मद को हमने मोहम्मद को हमने बाहर लॉक किया वैसी वजह से।
<laughs> इस वक़्त हाँ जी, हाँ जी।
हमने कहा बाहर निकाल के कुंडी लगाता
अभी आप कुंडी खोलें वो इधर आ जाए, हर चीज़ दरहम-बरहम कर देगा हमारी। तो दुआ जो है वो शूटिंग के टाइम तंग करती है।
अच्छा। ठीक है।
इसकी रील बनाना हमारे लिए मुश्किल होता है, क्योंकि इसको जितना प्यार करते हैं शूटिंग टाइम उतना कभी उधर आपने हमारी जगह देखी जिधर हम शूटिंग करते हैं काफ़ी खुली है।
ठीक है। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो हाँ जी, कभी किसी दरख्त के पीछे छुप जाती है, कभी कहीं चली जाती है, कभी कहीं चली जाती है।
पकड़ना भी मुश्किल है।
तो शूटिंग टाइम तंग करती है। मोहम्मद ऑलरेडी हर टाइम शूटिंग टाइम तंग नहीं करता मोहम्मद। हाँ जी,
ये और अदर सीन्स
अच्छा, देखें मोहम्मद का पता है पैसे कैसे बनते हैं।
मोहम्मद की ये आदत <laughs> माशा
बिजनेस को लेके सीरियस है।
वो बिजनेस में सीरियस है।
हाँ जी, तो ये काम जब हमने स्टार्ट किया था, आपका सवाल अधूरा रह गया।
अच्छा। हाँ जी।
तो जब स्टार्ट किया था तो हमें भी ये मायूसी होती थी स्टार्ट स्टार्ट में कि यार व्यूज़ अच्छे नहीं आ रहे।
हम्म। हम्म।
तो अपनी तरफ से आज जो हम वीडियो बना रहे हैं, अगर इनको देखा जाए तो इनकी निस्बत हम चार पाँच मिनट महीने पीछे चले जाएं तो वो वीडियो इनके निस्बत कुछ भी नहीं थी इनके मुकाबले में।
हम्म।
लेकिन उस वक्त लगता था यार बड़ी अच्छी वीडियो बना रहे हैं, बड़ी मेहनत होती थी ना, इस वजह से लगता था, बेशक वो अच्छी नहीं भी होती थी।
हम्म हम्म हम्म।
शॉर्ट्स थी कि
तो व्यू शॉर्ट्स शॉर्ट्स तो उस वक्त लगता था यार बड़ी मेहनत करते हैं, हमारे ख्याल से ये बड़ी अच्छी वीडियो है और व्यूज़ व्यू व्यूज़ नहीं आ रहे यार, क्या हो गया माजिद भाई, यार बंद करो यार, मुझसे नहीं होता यार, मैं जो काम कर रहा हूँ वही करने दो।
ठीक शॉर्ट से। ठीक है।
हाँ, तो आहिस्ता आहिस्ता फिर मेरा ख्याल है ढाई तीन माह बाद वो वन के पे वीडियो जाना शुरू हो गई।
हम्म।
हम बड़े खुश हुए यार एक हज़ार व्यूज़ आ गए माशाअल्लाह। वो ग्यारह बारह सौ पे जाकर फिर रुक जानी। मेरा ख्याल है पंद्रह बीस दिन एक महीना इस तरह रहा। मैंने कहा यार इस चैनल को ना यार कोई मसला है माजिद भाई, इसको डिलीट करो, नया बनाओ यार, ये ग्यारह बारह सौ पे जाकर रुक जाती है यार।
पर लिमिट लग गई है।
तो माजिद भाई ने कहना यार रिलैक्स रहो, रिलैक्स रहो, बस छोड़ दो आप, बस वीडियो बनाओ यार, वीडियो बना के भेज दिया करो, मैं जानूँगा चैनल जाने। बस वो एक वीडियो बनाई हमने मोहम्मद की, ये मोहम्मद है मेरा छोटा बेटा, अभी पाँच साल का है।
हम्म हम्म।
तो बस वो उस वीडियो से बस शुरू हुआ, वो ऐसा शुरू हुआ कि मिलियन, हर वीडियो तकरीबन तकरीबन मिलियंस में जाना शुरू हो गई।
वाह वाह।
ये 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 यू सिर्फ यूट्यूब पे तब जा रही थी?
तो फिर काम करने का फिर हाँ, तब यूट्यूब पे था। हाँ माशा ये इंस्टा पे तो अभी जब ये दुआ को लेके आए हम, मेरे ख्याल हाँ
अच्छा।
ये इंस्टा दुआ पे ने जो जो है दुआ पे भी हम आते हैं।
इंस्टा पे।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है।
हाँ जी हाँ जी, क्यों इंस्टा की बादशाह ये यही है, दुआ है। हाँ जी, तो और और यूट्यूब पे ज़ैनब और मोहम्मद थे माशाल्लाह।
अच्छा।
हाँ जी
अच्छा, एक एक मेरा क्वेश्चन है, अभी आपने ज़िक्र किया कि माजिद भाई को आपने कहा कि भाई छोड़ें, मैं जो पहले काम कर रहा था वही करने दें। पहले आप क्या काम करते थे?
हाँ हाँ, पहले मैं एक फैक्ट्री थी, उधर मैं ठेकेदार था।
अच्छा।
गोलकीपर ग्लव्स है, हाँ सियालकोट में बहुत बंद है गोलकीपर ग्लव्स।
हाँ, सियालकोट से।
तो उसका एक आखिरी काम था, उसको हम मगज़ी कहते हैं, मगज़ी, उसका मेरे पास ठेका होता था फैक्ट्री में, तो वो ही काम करता था मैं।
हम्म।
तो बल्कि मैंने जब ये मेरी पहली अर्निंग भी आ चुकी थी तकरीबन, उस वक्त भी मैं फैक्ट्री में काम कर रहा था।
हम्म।
तो मुझे जब भी ये इशारा देना था माजिद भाई ने कि अब छोड़ दो, उस वक्त मैंने छोड़ दिया, जब उन्होंने कहा फिर मैंने छोड़ दिया।
अच्छा।
तो माजिद भाई के माशाल्लाह मशवरे से ही चलते आ रहे हैं आजकल।
एक सवाल मेरे ख्याल से मेरा स्टूडियो का, पाकिस्तान का, इंडिया का, पूरी दुनिया का एक सवाल है और वो ये है कि दुआ का वॉइस ओवर कौन करता है?
हाँ जी
ये दुआ की जो आवाज़ है वो कौन कहाँ से आती है?
हाँ जी हाँ <laughs> दुआ दुआ की काफ़ी हद तक आवाज़ अपनी होती है, तो फिर कुछ इसमें वो आप जानते हैं साउंड इफ़ेक्ट भी होते हैं,
ठीक है।
हम्म।
हाँ।
वो भी हम इस्तेमाल करते हैं, तो ताकि अच्छी रिकॉर्डिंग के लिए।
ठीक है।
यानी कि अ, किसी फीमेल से करवा के उसका आवाज़ चेंज करके वो ए, थोड़ा तभी लोग कहते हैं कि इसकी आवाज़ एआई, दुआई ए, दुआ जो है ना वो एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस <laughs> ये दुआ रियल नहीं है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, इस तरफ हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
अच्छा अच्छा अच्छा, तो मतलब देखिए सम हम कहते हैं कि दुआ के जब इंटरव्यू में देखते हैं यहाँ पे माशाल्लाह बोलती है, बात करती है, लेकिन वो जो करारी आवाज़ निकलती है ना, पापा जी <laughs> वो जो मज़ा आता है ना, वो, वो बेसिकली आप उसका वॉइस ओवर करके एंड आफ्टर that इफेक्ट डाल के, ठीक है, किसी फीमेल से करवा लेते हैं, उसके बाद इफेक्ट डाल देते हैं।
हाँ जी हाँ जी, बात करते हाँ जी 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 हाँ, उसमें इफ़ेक्ट डाल दिए हम। हाँ जी हाँ जी हाँ जी
अच्छा अच्छा, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा, फिर आपने जब आप इंस्टाग्राम पर नहीं, यानी कि आपको नहीं मालूम कि वहाँ पर क्या आ रहा है, क्योंकि मैं अच्छा मज़े की बात बताता हूँ आपको, मैंने सबसे पहले आपका जो चैनल डिस्कवर किया था ना, वो किसी इंडिया वाले ने शेयर किया हुआ था, किसी इंडियन ने शेयर किया था ना, रील आई मेरे पास, अच्छा मैंने चेक की, तो मैं जब कमेंट्स में गया ना, एक ना इंस्टाग्राम का कल्चर है कि ना वहाँ पे डार्क ह्यूमर बहुत ज़्यादा चलता है, ठीक है, लोग रोस्ट करते हैं, लोग ट्रोल करते हैं इस तरह, तो उसी सेंस में वो रील मेरे तक पहुंची।
जी जी ठीक।
जब मैं नीचे कमेंट्स में गया तो कमेंट्स में जो थे ना वो कोई महल 80% इंडियंस थे, राइट?
हम्म।
सो जो ट्रोल कर रहे थे समथिंग लाइक that, तो वो कमेंट्स भी कुछ अच्छे थे, कुछ अच्छे नहीं थे, कुछ फनी थे, बड़ा एक मिक्स सा कल्चर नीचे बना हुआ था, राइट?
हाँ।
लेकिन मज़े की बात है कि हज़ारों में कमेंट्स थे और और लाखों में लाइक्स थे और वीडियो की रीच बहुत अच्छी जा रही थी। तो आपने कहा कि आप इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते, तो आपको कोई आइडिया है कि किस तरह के कमेंट्स आते होंगे? या माजिद भाई बताते हैं आपको?
नहीं, कमेंट्स मैं उनसे पूछता भी नहीं कभी।
हम्म।
हम्म।
एक तो ये है कि मैं जो काम करता हूँ ना, रोज़ाना तकरीबन मैंने रील बनानी होती है।
ठीक है।
तो ख़ास तौर पे सारी दुनिया में से हमारा पाकिस्तान कमेंट्स करने में थोड़ा अलग है।
हम्म।
तो मेरे ज़हन में ये शुरू से ही है कि मैं अगर कमेंट्स पढ़ने की तरफ हो जाऊँगा ना,
हम्म।
हम्म।
फिर मैं कोई आइडिया ज़हन में नहीं आएगा।
नहीं आएगा।
अगर बुरा कमेंट्स पढ़ूँगा उसकी टेंशन, अच्छा पढ़ूँगा उसकी खुशी, तो
हम्म।
हम्म।
वो मेरा काम की तरफ ध्यान नहीं रहेगा और मेरा ज़हन में है भी इसी तरह का। तो इस वजह से ना मैं थोड़ा बचता हूँ इन चीज़ों से, कमेंट्स पढ़ने से और अपने चैनल वगैरह जो है ना इनको देखने से मैं बहुत परहेज़ करता हूँ।
हम्म।
ठीक है।
यूट्यूब पे कभी-कभी कोई एक आधी नज़र डाल लेता हूँ कभी-कभार, लेकिन वो इंस्टा मेरे मोबाइल में भी नहीं है, टिकटॉक और फेसबुक मेरे में।
हाँ।
हाँ जी।
ठीक है, ठीक है।
सही, सही। हाँ, सो गई है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अच्छा उसको
चलो कोई बात नहीं, सोई रहने दो, चलो लिटा दो उसको, सीधा करके लिटा दो यहाँ पर।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
हाँ माजिद भाई आप लिटा दो। बेचारी यहीं पे सो गई है।
हाँ, इसको यहीं बैठे बेचारे यहीं पे सो गई है।
<laughs> वो दुआ जो है ना वो तक सो जाओ बेटा, सो
ओ ओ ओ ओ
सो जा,
जाओ, सो
सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ।
सो जा,
जाओ, यहीं पे सो जाओ, कोई
चलो
सो जा,
बात नहीं। हाँ
चलो चलो, सॉरी
सो जा, सो जा, सो जा।
सो जाओ, शाबाश।
सॉरी।
तो आपने कहा मैं कोई इंस्टाग्राम वगैरह नहीं देखता।
हम्म।
हाँ, ये मैं इसी वजह से नहीं देखता अपना ये जितने भी सोशल मीडिया पे मेरे अकाउंट हैं, क्योंकि अपने काम की तरफ ध्यान नहीं रहता।
हम्म।
और कमेंट्स आपको पता है ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों के,
हम्म।
हम्म।
वो इस तरह के होते हैं कि अपने ना अस, असल मिशन से हटा देते हैं। अगर बुरा कमेंट्स पढ़ूंगा तो उसकी टेंशन लग जाएगी, अच्छा <laughs>
हम्म। टांग खींचने वाले ज़्यादा हैं।
हाँ।
अच्छा पढ़ूंगा तो उसकी खुशी हो जाएगी। तो फिर वो ना आइडिया ज़हन में रोज़ाना नया लाना होता है, फिर काम की तरफ ध्यान नहीं रहता।
हम्म।
इस वजह से मैं इनसे ज़रा परहेज़ ही करता हूँ।
हम्म।
अपने जितने भी मेरे अकाउंट हैं ना, उनको मैं नहीं देखा कभी।
हम्म।
ख़ास तौर पर ये सो इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, टिकटॉक है और इस तरह के और भी हैं दो चार। यूट्यूब पे कभी एक आधी नज़र डाल लेते हैं, वो भी कमेंट्स नहीं पढ़ता मैं, वो यूट्यूब पे भी कभी नहीं पढ़े
वाह।
अच्छा, मेरा एक सवाल है जो कि मेरे और हमजा का दोनों का म्यूचुअल है, हम अपना हमने डिस्कशन में थोड़ा डिस्कस भी किया था कि आपने ये वीडियोग्राफी कहाँ से सीखी है?
ये।
मतलब हम देखते हैं कि मल्टीपल एंगल से आप वीडियो शूट कर रहे होते हैं, कभी इस एंगल से आ रहा है, साथ ही उस एंगल से आ रहा है, कभी एरियल शॉट भी आ रहा है।
हम्म।
और हम अच्छा, जो टेक्निकल कंटेंट क्रिएटर्स हैं ना, उनको पता है जो आम यूज़र्स हैं उनको नहीं
हाँ जी।
वो नहीं जान सकता यार।
उन उनके लिए स्मूथ फुटेज आ रही है बस देख रहे हैं।
हाँ।
हाँ जी।
हमें पता होता है कि एक इस एंगल से आ रहा है, अब ये लोअर एंगल से आ रहा है, अब ये ऊपर से आ रहा है।
हाँ जी।
तो ये आपने कहीं से सीखा है और कितने कैमराज़ होते हैं और कौन शूट करता है?
कौन शूट करता है और ये?
हाँ जी, हाँ, ये बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है कि व्यूअर जो होता है वो बस वीडियो देखता है।
हम्म।
हम्म।
वो नहीं देखता कि कैमरामैनिंग कैसी है, इसकी रिकॉर्डिंग कैसी मुश्किल है या इसमें स्टोरी कैसी मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
बस वो देखता है कि बच्चा इधर गया है, बड़ा उधर से आया है और कहानी ख़त्म हो गई। ये जो चीज़ थी, ये मैंने आपको जैसे पहले बताया कि मेरा इंडस्ट्री से थोड़ा पुराना थोड़ा रिलेशन था।
ओके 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 ये शोबिज़ से।
तो हाँ जी, वो क्योंकि हम जाते थे पहले प्रोग्राम करने ये सिंगिंग के।
हम्म।
तो वहाँ इतना तो नहीं होते थे कैमरे वगैरह, बस वो गुलूकार होते थे और तबला वगैरह बजाने वाले और ढोलक बजाने वाले सारे होते थे ये।
हम्म हम्म।
तो उनका थोड़ा इन इस लाइन से थोड़ा ताल्लुक़ था। लेकिन क्योंकि उस ज़माने में मैं ख़ुद भी बहुत फ़िल्में देखता था, ड्रामे देखता था और मेरा उस ज़माने में ये शौक़ भी था मैं सिंगिंग करूँ, सिंगिंग करता भी था उस तो इस तरह के लोगों के पास आना जाना बहुत था और मैं बड़ी बारीकी से चीज़ों को देखता था शुरू से।
हम्म हम्म।
हम्म।
तो उस ज़माने में जब ये शौक़ था सिंगिंग का या फ़िल्म इंडस्ट्री में आने जाने का, तो ये चीज़ें फ़िल्मों को, ड्रामों को ये मैं बड़ी बारीकी से देखता था। सीन कहाँ से आ गया, कैमरा मैनिंग ने कहाँ से ज़ूम लिया, ज़ूम आउट किया और जो अल्फाज का उतार चढ़ाव है डायलॉग का, वो क्या बोल रही है बच्ची या बड़ा कोई या हीरोइन या हीरो, तो इन चीज़ों को मैं बड़ा नोट करता था।
हम्म।
हम्म।
तो वही चीज़ें बस वो जब मैं इधर आया तो इधर काम सीखा मैंने किसी से भी नहीं है, बस देख के फ़िल्मों में कैसे सीन चलते हैं, ड्रामों में, बस उन्हीं चीज़ों को मैं इस तरफ ले आया।
हम्म। हम्म।
और मोबाइल फ़ोन से आप रिकॉर्ड करते हैं?
हाँ, बस एक मोबाइल है हमारे पास, आईफ़ोन x max.
आईफ़ोन X max और एडिटिंग भी फ़ोन से करते हैं?
हाँ जी, आईफ़ोन एक्स हाँ जी, एडिटिंग भी उसी फ़ोन से होती है कैप कट से करते हैं।
कैप कट से करते हैं आप? अच्छा वो जो लोग वो लोग जो अभी कंटेंट देख रहे होंगे बताऊँ कि जो हमेशा रोना रोते रहते हमारे पास गैजेट्स नहीं है, हमारे पास चीज़ें नहीं हैं, हमारे पास कुछ नहीं है, हम कहाँ से स्टार्ट लें? भाई अरशद भाई से सीखें, उनके पास एक आईफोन है।
हाँ।
नॉन पीटीए
हाँ, हाँ, हाँ।
नॉन पीटीए है? PTA non PTA?
PTI मेरा ख़्याल PTI
PTA
PTA approved आप चलो ठीक है पीटीए अप्रूव्ड है।
approve पीटीआई अप्रूव
पीटीआई हमें पकड़ने आ जाएगी भाई, नॉन पीटीआई वाला नाम यहाँ पे ना ले।
हाँ जी, हाँ जी। नहीं।
इंडियन इंडियन फैंस को बता दूं कि पाकिस्तान में थोड़ा सीन चलता है भाई। जो टैक्स पे नहीं करते आईफोन के ऊपर उनको हम कहते हैं नॉन पीटीए फ़ोन है, उसके ऊपर सिम नहीं चलती, ठीक है?
हाँ।
तो जो पीटीए अप्रूव्ड होते हैं ना उस पर सिम चलती है, बस यही डिफरेंस है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ।
तो हमारे यहाँ पे थोड़ा मजाक भी बना हुआ है ना, जो गरीब होते हैं फ़ोन ले लेते हैं आईफोन लेकिन पीटीए अप्रूव नहीं होते।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो आईफोन एक्स मैक्स के कैमरे से वीडियोस बना रहे हैं और रिजल्ट इतना अच्छा निकालते हैं, मैं तो हैरान हूँ।
हाँ, एक्स मैक्स। हाँ जी।
और उसके बाद वॉइस ओवर करते हैं आप सबका।
हाँ, वही एक मोबाइल से उसी
अच्छा नहीं, वॉइस ओवर जो होता है वो भी मोबाइल से करते हैं?
उसी मोबाइल से रिकॉर्डिंग होती है, उसी
वाह!
अच्छा।
से वो कैमरा मैन शूटिंग होती है, फिर उसी मोबाइल पे कैप कट है, उसी से एडिटिंग करते हैं।
एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है लाइक जो एक एक चीज़ जो हम सबसे ज़्यादा आई थिंक जो स्टैंड आउट करती है, वो वही है कि आप एक एक कहानी होती है हर हर वीडियो के अंदर, ठीक है?
एक मोबाइल सारे काम कर। हाँ जी।
जो स्क्रिप्ट होता है, वो कौन लिखता है?
वो स्क्रिप्ट मैं खुद ही लिखता हूँ।
ठीक है।
और जब लिख लिख के मैं अक जाता हूँ ना, फिर माजिद भाई से मशवरा लेता हूँ, कभी बेगम मशवरा दे देती हैं।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
तो होता है ना ऐसा, क्योंकि पंद्रह बीस स्टोरियाँ लिखने के बाद ना फिर बंदा थोड़ा बाउंड हो जाता है, ज़हन से ख़त्म हो जाते हैं मशवरे।
हुँ। हुँ। हुँ।
फिर माजिद भाई काम आते हैं, बेगम काम आ जाती है, छोटा बे, बेटा जो मेरा वो कैमरा मैन ही करता है, उसको कभी पूछ लेता हूँ।
हम्म, मोहम्मद।
नहीं नहीं, मोहम्मद से बड़ा है ईसा, उसका नाम है मोहम्मद ईसा।
अच्छा। अच्छा अच्छा, वो बिहाइंड द कैमरा होता है, सामने नहीं मेरे ख्याल में।
हाँ वो सामने नहीं, एक दो वीडियो में आया भी है वो जिन तो हाँ।
अच्छा, वो जिन तो नहीं बनता? अच्छा।
हाँ हाँ जी। तो और
ये हम एक्चुअल फैन्स हैं, आप देख लें, हम निकाल लेते हैं
हाँ जी,
हमने देखी हुई
फ़ौरन।
कभी कभी फिर वो जहन में कोई आइडिया नहीं आता या माजिद भाई से कोई मशवरा नहीं होता या बेगम से,
जिन वाली वीडियो।
हाँ।
तो कभी दुआ दुआ से भी कर लेता मशवरा कभी।
अच्छा, दुआ से भी मशवरा, दुआ तो उल्टे मशवरे देती होगी वो ना।
हाँ ज़ैनब से भी। हाँ दुआ तो मशवरा देती नहीं, बस सो मोहम्मद देता मशवरा, पापा जी ऐसे करते हैं, हम आपको कहेंगे हाँ तते हैं वो हम आप तो तय चीज़ लेने तले आ तो आपने हमें दारी ते बिठाना तो हमें चीज़ लेने चले जाए, तो फिर भाई जो है वीडियो बना लेता।
अच्छा। हाँ, ऐसे नहीं पापा दी ऐसे करते हैं। अच्छा। अच्छा अच्छा, जबरदस्त।
तो उसका मतलब मशवरा यही होता है कि जो हम जाते हैं ना बाइक पे भी बनाते हैं सीन, तो पापा जी फिर चीज़ लेने जाएंगे तो वीडियो आ जाएंगे तो वीडियो बन जाएगी।
अच्छा, मोहम्मद मोहम्मद के बारे में सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं ना, तो कहते हैं मोहम्मद के नीचे सबटाइटल्स भी लगाया करें।
हाँ हाँ हाँ
हम मोहम्मद जो बोलता है नीचे लिखा भी करे क्या लिखा है।
हाँ। अभी मैंने ना पहले मैं मैंने कभी कमेंट्स नहीं थे पढ़े, ना पढ़ता ही हूँ अभी, लेकिन ना मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि लोग इसको ना ये तोतला समझते होंगे।
दोस्त ओनली स्पीक्स वॉवल्स। हाँ।
मैं बस अपना काम से काम रख रहा हूँ। चार पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो देखी, किसी ने रोस्टिंग की हुई थी, तो मोहम्मद ने ना जब कोई बात कही, मुझे डायलॉग याद नहीं है, तो उसने ना उस पर रिएक्शन दिया, अबे मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे।
अच्छा।
तो मुझे खुद बहुत हंसी आई।
वो मीम बनाया होगा ना उन्होंने।
तो फिर मुझे ना थोड़ा एहसास हुआ, यार मेरा बेटा तो तोतला है।
उससे पहले आपको एहसास नहीं था।
तो बस ये हम काम से काम रख रहे थे पहले, इस
बहुत अच्छी बात है,
अच्छा अच्छा।
इसके बारे में
और
बहुत अच्छी बात है।
नहीं सोच।
अच्छा एक बात है, जो ज़ैनब है ना, माशाल्लाह मैं ज़ैनब से मिला हूँ, ज़ैनब बड़ी प्यारी बच्ची और बड़ी डिसेंट और समझदार बच्ची है कि छः सात सात साल की है?
हाँ हाँ जी हाँ हाँ छः साल और नौ माह की अभी।
छः, हाँ, छः साल नौ माह की और बड़ी डिसेंट और समझदार, अपनी एज से बहुत बड़ी लगती है, बड़ी इन अ सेंस के समझ में, राइट।
हाँ जी हाँ जी।
तो वो मेरे ख्याल सबसे इजी उसके साथ कंटेंट बनाना होता होगा।
उसके साथ ईजी है काम करना ज़ैनब के साथ।
रीटेक नहीं वो ज़्यादा लेती।
हाँ अब अगर दुआ तो जो है ना
ये कितने, ये दुआ कितने रीटेक लेती है?
मैं जो हैरान हूँ हाँ।
इसके जो बॉडी मूवमेंट है ना, उसका थोड़ा मुश्किल होता है, बाकी मुंह से वो अल्फाज निकाल लेती है,
हाँ।
अच्छा।
लिपसिंग जो इसकी अच्छी है तो थोड़ी बॉडी मूवमेंट वो करवानी पड़ती है उस पर।
हाँ, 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 हाँ।
लेकिन दुआ की एक्टिंग आप यकीन माने मैं कभी कभार हैरान हो जाती, वो
हाँ, ऑन पॉइंट।
हाँ हाँ,
वो एग्जैक्ट वो ही होती है जो वो बोल रही होती है। और मैं कहता हूँ दो साल दस महीने की बच्ची जो है वो कैसे।
असल में ये असल में ये चीज़ पे मैं ना बहुत फोकस करता हूँ कि कोई भी सीन ऐसा ना हो जो लूज़ हो, रिकॉर्डिंग के हवाले से या कैमरा मैनिंग के हवाले से, किसी भी एंगल से मैं कोशिश करता हूँ कि सौ फीसद जो है ना बेस्ट हो हर चीज़।
हम्म। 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 हम्म।
अच्छा, दुआ के बारे में एक बड़ा कमेंट आता है कि दुआ की जो गर्दन हमेशा 180 डिग्री पे होती है ऐसे।
हाँ हाँ हाँ, इसकी माँ, ये मैं नोट नहीं था करता, इसकी ये इस, इस लोग करते थे और इसकी मामा नोट करती है ये चीज़ कि दुआ थोड़ी बुग्गी नीचे रखा करो अपनी।
<laughs> उसके पीछे। अच्छा। <laughs> लोग करते हैं। हाँ।
तो हाँ ये
अच्छा, आपकी अ, आपकी वाइफ जो है वो वीडियो में आती हैं और बड़ा अच्छा कैरेक्टर प्ले करती हैं, बिल्कुल आपके साथ जो है ना बड़ा बड़ा मज़ा आता है, एक फैमिली जो है ना मिलके कंटेंट बना रही है और बड़ा इस्लामी और बड़ा अच्छा डिसेंट कंटेंट है।
हाँ हाँ जी हाँ जी
अ, हम भी हमने भी जब कंटेंट बनाना शुरू किया था, हमजा भी रिलेट करेगा कि हमें सबसे पहले जो बैकलैश आता है ना वो घर वालों या रिश्तेदारों की तरफ से आता है। कोई भी कंटेंट, क्योंकि फॉर आमतौर पे कहते हैं इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, पायलट बनो, एक प्रूवन वेज है भाई, ऐसे करो बन जाते हैं।
हाँ।
कंटेंट क्रिएटर जो है ना वो एक हवा में आप चला रहे हैं तीर, कोई पता नहीं बनते नहीं बनते, ठीक है। तो सबसे पहला जो बैकलैश आता है ना वो रिश्तेदारों की तरफ से आता है, बाद में वही रिश्तेदार आपको प्रेज कर रहे होते हैं।
जी जी।
तो जब आपने शुरू किया, क्या रिश्तेदारों की तरफ से आपको कुछ आया था कि बैकलैश थोड़ा सा? बोल दें, कोई बात नहीं।
मैं नहीं नहीं नहीं, ये कोई झूठ नहीं होगा इंशाल्लाह, इधर सारी बातें सच्ची होंगी इंशाल्लाह।
<laughs> अच्छा। ठीक है।
जब मैंने ये काम शुरू किया था तो तब भी हमारे जो रिश्तेदार थे वो तो जानते नहीं थे मैं ये काम कर रहा हूँ।
थोड़ा सा।
हम्म।
पहली बात ये कि रिश्तेदारों को पता ही नहीं था इस चीज़ का कि मैं वीडियो बना रहा हूँ और मेरा कोई चैनल है।
हम्म।
और ना हम हमारे रिश्तेदारों में ए, कोई इस लेवल पे है कि ये वीडियो क्या होती है और
हम्म। हम्म।
कोई समझ भी सके क्या है।
कमर कमर्स नीचे क्या होते हैं और इससे कोई अर्निंग भी आती है या ये सब्सक्राइबर क्या होते हैं, व्यूज़ क्या होते हैं।
हम्म।
बल्कि हमारी अपनी फैमिली में से हमारे अम्मी अब्बू इतने अभी साथ हैं,
हम्म।
हम्म।
ये तो उनको मैं वीडियो में लेके आया हूँ, ये जानते नहीं ये चीज़ क्या है, तो वो नहीं जानते थे शुरू शुरू में।
हम्म।
अब जब वायरल होना शुरू हुए, अभी पिछले दिनों हम वो, वो चैनल था मेरा ख्याल पाकिस्तान का पब्लिक न्यूज़, हाँ,
हम्म।
हम्म।
उस पर जब इंटरव्यू दिया तो क्योंकि टीवी हमारे रिश्तेदारों के घर हैं, सिर्फ हमारे घर ही नहीं है, हमारे तकरीबन सभी रिश्तेदारों के घर हैं, हमारे घर नहीं।
टीवी देखते हैं।
तो कहीं के फुफ्फो ने देख लिया मेरी ने टीवी पे कि मैं मेरा वो अरशद आ रहा है, उसके बच्चे आ रहे हैं, बेगम ने तो हिजाब पहना होता है, तो मुझे पहचान लिया।
हम्म।
फिर कॉल की, ਉਹ ਅਰਸ਼ਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ ਤੈਨੂੰ, ਤੂੰ ਤੇ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਲਾਹੌਰ ਆਏਗਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੀਂ।
हम्म। <laughs>
ਮੈਂ ਕਿਹਾ
अब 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 सब आपको बुलाएंगे उसके बाद सब।
मेरा ख्याल है मेरी मेरी फुफ्फो से बात ये पहली दफ़ा ही हुई थी फ़ोन पे, ठीक है।
वाह। वाह।
तो ये उन्होंने जब देखा कि ये तो टीवी पे आ गया तो वैसे अच्छा प्यार करते हैं, लेकिन फ़ोन पे बात मेरी तो कभी करीबी रिश्तेदारों से भी नहीं हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लेकिन वो फुफ्फो से बात हुई तो इस वजह से।
इसलिए खुश रहते हैं।
हम्म।
तो अच्छे हैं रिश्तेदार तकरीबन माशाअल्लाह सारे अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं सभी के।
ठीक है। अच्छा भाई, फेम के बाद क्या चेंज हुआ है, हम ये जानना चाहेंगे।
फेम के बाद मैं समझता हूँ कि यही चेंज आया, मैं आपके पास आया हूँ, ये पहली चेंजिंग है, बाकी सब कुछ उसी तरह ही है।
हम्म।
अपनी फैमिली का साथ आज भी मैं उसी जगह पे रहता हूँ, उसी मोटरसाइकिल पे आते जाते हैं, कोई अभी कोई गाड़ी नहीं।
हम्म। वाह।
और ज़िंदगी भी पहली जैसी है माशाअल्लाह, उसी तरह के कपड़े हैं, वही जो पहनते हैं आपने देखोगे वीडियो में वही पहन के आ गए हैं।
हम्म।
बच्चों ने थोड़ा बच्चों को लेके दिए हैं आने के लिए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी बहुत मज़ेदार ज़िंदगी थी और अब उससे थोड़ा एडवांस हो गया, आप लोगों का प्यार मिलना शुरू हो गया और बाकी कुछ भी चेंजिंग नहीं अल्हम्दुलिल्लाह।
नहीं, माशाअल्लाह से I think कि ये आपकी जो सक्सेस स्टोरी है ना, ये one in a million type है ऑनेस्टली। मतलब हमने नहीं देखा, रियलिटी हम बताएं, मतलब हम भी यही काम करते हैं, लेकिन हमने इस लेवल का माशाल्लाह से सक्सेस जो है ना, it's hard to find.
हाँ जी।
And आपने ये कहा है कि पिछले रमज़ान आपने स्टार्ट किया था, अभी पूरा अभी रमज़ान भी अगला नहीं आया, तो आपने 10-11 महीने में और अभी आप में से कोई यूट्यूब पे 6 मिलियन तक पहुंचने वाले हैं।
जी जी हाँ जी। आया नहीं। जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह।
तो I think एक कोई एक मैसेज जो आप समझते हैं जो लोग करना चाहते हैं, इसमें आना चाहते हैं, या क्या चीज़ है जो आप कहते हैं जो आपके सक्सेस का राज है?
मेरे ख़्याल में मैं ये समझता हूँ, कोई शायद इससे इत्तेफ़ाक ना भी करे।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि मैंने जो सोच रखी थी ना, जब पहले दिन मैंने ये काम स्टार्ट किया था, मैं आज भी उसी सोच पे हूँ।
हम्म।
और वो सोच ये थी कि मैंने कभी भी मशहूर होने के लिए, वायरल होने के लिए, फेमस होने के लिए कोई नेगेटिव कंटेंट कभी नहीं बनाना।
वाओ, वाओ।
तो मैंने जो पहले दिन से स्टार्ट किया था माशाअल्लाह डे बाय डे उससे भी अच्छा है और मशहूर होने के लिए कभी कोई चवल नहीं मारी अल्हम्दुलिल्लाह, और ना आइंदा मारनी है।
हम्म।
ये सब्सक्राइबर इससे और इतने बढ़ जाएं या कम हो जाएं या एक भी ना रहे, काम इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह का ही करना है, यही करना है।
हम्म।
और मैं समझता हूँ क्योंकि मैं अपने वे से नहीं हटा, अपनी जो मेरी सोच थी मैं उसी सोच के मुताबिक चल रहा हूँ।
हम्म।
अल्लाह ताला मदद फरमाए, आप लोगों का प्यार है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं यही काम कर, मैं समझता हूँ मेरी कामयाबी का शायद यही राज़ है, अल्लाह ताला ने इसी वजह से मदद फरमा दी है। तो मैं बस इसी
तो मुझे अच्छा आप माशाअल्लाह एज़ अ कंटेंट क्रिएटर एक चलें आप एक तो अर्निंग आती है आपको, मैं अर्निंग नहीं पूछता आपसे, मैं ना बता <laughs>
हाँ नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं आप पूछेंगे हम अल्हम्दुलिल्लाह वो भी साथ साथ बताएं, कोई ऐसी बात
अच्छा चल नहीं मैं नहीं हम नहीं पूछते क्योंकि हम हमें कोई पूछे हमें बुरा लगता है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ,
अच्छा।
अच्छा, एज़ अ कंटेंट क्रिएटर एक तो आपकी अर्निंग आ रही होती है ना डॉलर्स की फॉर्म में ऑनलाइन प्लेटफ़ॉर्म से।
जी, जी।
एक और सिलसिला जुड़ जाता है कंटेंट क्रिएटर के साथ, वो होता है पीआर वाला।
जी, जी, पीआर।
ठीक है? आपके पास पीआर आते हैं, ब्रांड्स आते हैं, अप्रोच करते हैं, वो तो महल माजिद भाई सब डील करते हैं, मुझे पता है उनके आपके बिहाफ़ पर सब वही देखते हैं।
जी, जी। हाँ जी।
और लेकिन आप तक वो पार्सल पहुँच जाता है और आप उनको अपनी वीडियोज़ में जो यूट्यूब पे उसके अंदर भी डाल देते हैं और कुछ इंस्टाग्राम पे भी आप उसको प्रमोट कर देते हैं।
हाँ जी।
तो अ, कभी ऐसा भी हुआ कि इन पीआर वालों के साथ कोई बहुत बुरा एक्सपीरियंस किया हो? कोई ऐसा जिन्होंने आपको तंग किया हो? क्योंकि मुझे पता है ऐसा हो नहीं सकता कि पीआर वाले और तंग ना करें। क्यों हमज़ा?
<laughs> हाँ।
जी।
हाँ, ये सवाल जो आपने पूछा ना, इसका सवाल जो है ना माजिद भाई बेहतर दे सकते हैं, उनसे पूछ लेते हैं मुझे, क्योंकि मैं आपको पता है मैं मेरा नहीं कोई भी कांटेक्ट नहीं है, इनके राब्ता नहीं है, इंस्टाग्राम पे वो लोग राब्ता करते हैं तो वो माजिद भाई से ही होता है। तो
अच्छा सर, इसमें मैं यही कहना चाहूँगा, कुछ लोग आते हैं हमारे पास कि देखें जी हमारे पास ना बजट बहुत कम है। सबसे पहले उनकी वैसे ये बात होती है थोड़ी सी बजट कम है, तो फिर ये नहीं कहते कि यार बजट कम है तो बस गुस्सा करें उसको रिप्लाई ना दें। ये भाई की तरफ से है कि रिप्लाई आपने सबको देना है जो भी आते हैं। अभी देखें कुछ लोग कहते हैं कि हम नहीं दे सकते कुछ भी, तो हम उनको भी इनकार नहीं करते। तो हम जब उनको ये कहते हैं ना कि ठीक है आपको वीडियो चाहिए तो किस चीज़ पे चाहिए वीडियो, जी वो कहते हैं आप इस तरह करिएगा कि आप एक वीडियो बना दें, उसकी रील भी बना दें और फिर ऐसा करिएगा फिर आप स्टोरी पे भी लगा दें, तो सबसे बेहतरीन उसके साथ ये हो सकता है कि आप पोस्ट भी लगा दें, तो ये तीनों चीज़ें आप साथ कर दें। तो फिर जब मैं उनको ये कहता हूँ ना कि ये चीज़ें इंशाल्लाह जो है आपकी वीडियो बनेगी और यूट्यूब पे आ जाएगी, ये भाई अपनी तरफ से फेवर देते हैं आपको, तो वो इस चीज़ पे एग्री नहीं होते, वो मांगते भी सब कुछ है। फिर ना पर्सनली मुझे फिर अच्छा नहीं लगता, मैं उनको रिप्लाई फिर भी दे देता हूँ, लेकिन उनको बताता हूँ कि यार इस तरह ना आप ना किया करें, जब आपको एक फेवर मिलती है तो आप उस फेवर को गेन किया करें, ना कि आप इस चीज़ पर इसरार किया करें कि सब कुछ मिल जाए।
मुझे ना मैं बताता हूँ। मुझे ना आपकी बात पे ना एक जोक याद आ गया। कहते हैं एक बंदा सी अ, पान वाली दुकान होती है ना, पान वाली दुकान पर गया और जाकर के उसको 5 रुपए का क्या 5 रुपए का ठिप्पा, 5 रुपए का सिक्का, ठीक है?
हाँ जी। हाँ जी।
मैं पंजाबी में सुनाता हूँ है वो।
हाँ जी, सुनाए।
5 ਰੁਪਏ ਦਾ ਠਿੱਪਾ ਉਹਨੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਲਓ 5 ਰੁਪਏ, ਇੱਕ ਪਾਨ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਉੱਤੇ ਚੂਨਾ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ, ਉੱਤੇ ਕੱਥਾ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ, ਉੱਤੇ ਸਪਰਾਈ ਉੱਤੇ ਸੁਪਾਰੀ ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ, ਉਹ 'ਚ ਸੌਂਫ ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ, ਉੱਤੇ ਜ਼ਾਫਰਾਨ ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ, ਗੁਰੂ 300 ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤੇ ਉਹਦਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਦੇਖਣ ਦੇ ਅੱਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਨਾ ਪੰਜਾਂ ਦਾ ਠੀਪਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪਾ ਦਿਆਂ। <laughs> तो वो माजिद भाई वाली बात कि जिनका बजट जो बजट पे होते हैं वो सबसे ज़्यादा तंग करते हैं और सबसे ज़्यादा डिमांड उनकी होती है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। अक्सर बताते हैं माजिद भाई कि वो ना फलां फलां ना बिल्डिंग है, उसकी प्रमोशन करनी है, या फलां फलां जो कंपनी है तो उसकी प्रमोशन करनी है।
हाँ। हुँ।
बहरहाल यार वो ये भी कह रहे हैं कि हमारे पास ना इतना बजट नहीं है। <laughs> मैंने कहा यार करोड़ों का बिजनेस है ना,
<laughs> रियल एस्टेट वालों ने कॉन्टैक्ट किया था।
हाँ।
तो बजट क्यों नहीं है उनके पास? चलो हम लोग ऐसे, मैं खुद भी मैसेज देता हूँ, बल्कि मैंने वीडियो की सूरत में भी मैसेज दिए हैं, माजिद भाई को भी कहा है, वो मेरे बगैर कहने के भी खुद भी करते हैं कि जो लोग पे नहीं कर सकते ना, ख़ास तौर पे जो जिनका ना इस्लामिक कंटेंट है या नहीं भी है, हम सारे मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह, ना मुसलमान ना भी हो, गैर मुस्लिम भी हो,
हम्म।
हुँ।
जो नहीं ना दे सकता, आपको लगता है ना ये नहीं दे सकता, हाँ नहीं दे सकता, आपको लगे भी नहीं दे सकता, वो कहता भी है मैं नहीं दे सकता, तो कोई नहीं, हम उसका काम करने के लिए भी तैयार हैं, करते भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, करेंगे भी और कर भी रहे हैं माशाअल्लाह।
हाँ। स्टार्टअप है किसी का या हाँ जी, ठीक। हुँ।
तो कुछ लोग होते हैं जो बस तंग करते हैं, तो वो माजिद भाई डील कर रहे हैं उनको बस।
मैं दो तरीके से आप हाँ। तंग करते हैं, हाँ। अच्छा मैं बता दूँ अरशद रील कुछ इस तरह पीआर को भी करते हैं, बहुत सारे लोगों के सवाल होते हैं, इनसे कॉन्टैक्ट करते हैं। एक होता है इनका, इनकी बड़ी यूट्यूब वीडियो बनती है, राइट, लंबी लॉन्ग होती है, उसके अंदर वो सारे पीआर्स को मैनेज कर देते हैं, ठीक है।
जी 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 जी
एक आपकी इंस्टाग्राम पे स्पेशल रील जाती है, उसका मेरे ख्याल पैकेज अलग होता है और बाकी यूट्यूब पे आपकी फ्री पैकेजेस को भी, फ्री पीआर्स को भी वो मैनेज कर देते हैं। तो इस तरह का तरीके से वो किसी को ना नहीं करते और सबको जो है ना अकोमोडेट कर देते हैं।
जी जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
और माजिद भाई ने मुझे बताया था कि जब सिलसिला भी ऐसे शुरू हुआ, किसी ने कहा था कि मुफ्त में कर दें, उसका आपने मुफ्त में काम किया तो उसके बाद अल्लाह ने जो है ना वो सिलसिला चला दिया।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी बस हाँ जी अल्लाह ताला इसी तरह मदद फरमाते। जब तक आप कोई अच्छा काम नहीं ना करेंगे तो उसमें बरकत नहीं आएगी, आपके काम में कभी भी बरकत।
हम्म।
आप यही ज़हन रखेंगे ना कि मैंने कमाना है कमाना है, कभी आपने लगाना है ना, जब आपने लगाना है ना फिर आना है। तो ये ज़हन रख के काम कभी ना करें कि मैंने हर तरफ से कमाना ही है, हर तरफ से।
हम्म, बड़ी अच्छी बात की उन्होंने, हर तरफ से बिल्कुल।
तो कभी ऐसा करना पड़ता है कि मेहनत पहले से ज़्यादा करनी पड़ती है, दूसरों से भी ज़्यादा वक्त देना पड़ता है, लेकिन उसकी बरकत से फिर अल्लाह ताला हर तरफ से नवाजते हैं।
तो अभी अरशद भाई, अभी आप इसको इसी काम को लेकर माशाल्लाह चल रहे हैं, बड़ा अच्छा जा रहा है आपका।
हाँ जी
आप अगले चंद सालों में अपने आप को कहाँ देखते हैं, आप कैसे अपना एवोल्यूशन देखते हैं, क्या करेंगे आप इन फ्यूचर? काम तो आप यही करेंगे ना?
जी।
तो आपकी माशाल्लाह। और दूसरा मैं बता दूं कि आप अपने बाकी बच्चों का भी जिक्र कर दें जो कि यहाँ पे नहीं है, आपकी बड़ी बेटियाँ माशाल्लाह जो मुअल्लिमा बन रही हैं, उनके बारे में बता दें।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह।
और आपका हाँ आगे क्या लाए-अमल है कंटेंट को लेकर और बच्चों को लेकर और तालीम वगैरह पे सब।
हाँ हाँ पह जी जी ये तीन सवाल हो गए, मैं आपका जवाब इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा दूँ। पहली मेरी जो बेटियाँ अल्हम्दुलिल्लाह, वो तीन बेटियाँ मुअल्लिमा का कोर्स कर रही हैं। एक तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी बेटी ने मुअल्लिम का कोर्स मुकम्मल कर लिया। पहले जब मैं सिंगिंग करता था तो उस वक्त मेरा ज़हन था, दो बेटियाँ थीं उस वक्त सिर्फ, तो मेरा ये ज़हन था क्योंकि इस तरह जुनून सर पे सवार था सिंगिंग का।
हम्म।
आप जानते हैं कि सोशल मीडिया का जो माहौल है ना, गाड़ियों का, पैसों का, शोहरत का और ये एक दूसरे के पास आने जाने का, वाह वाह का, या वीडियो का, फेम का।
हम्म।
उस वजह से तो मुझे भी बड़ा शौक़ था, जुनून था बहुत ज़्यादा। मुझे तो इतना जुनून था कि ये मैं सोचता था कि मैंने सिंगर बनना है और बहुत सारी अवाम मेरे सामने और मैं अकेला गा रहा हूँ, तो
कॉन्सर्ट कर रहे हैं।
रॉक स्टार की तरह।
सारी सारी रात नींद ना आनी, बस यही सोचते रहना और सीन आगे चलते रहने के लोग सुन रहे हैं मैं गा रहा हूँ,
हम्म।
हम्म।
तो वाह वाह हो रही है कि अरशद साहब गा रहे हैं। तो इस तरह का जुनून था। और उस वक्त ये ज़हन में था कि मेरी बेटियां भी बड़ी होंगी, वो भी मेरे साथ काम करेंगी, सिंगर बनेंगी, ये फिल्म इंडस्ट्री में आएंगी, ये ज़हन था। तो लेकिन जब इस तरफ आया तो फिर अब माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मदद से तीन बेटियां मुअल्लिमा माशाअल्लाह बन रही हैं। एक बेटी तो बन चुकी है माशाअल्लाह, फिर अगले साल एक दूसरी भी बन जाएगी, उससे अगले साल माशाअल्लाह तीसरी भी बन जाएगी।
माशाअल्लाह।
और ये जो छोटे बच्ची हैं, दो बेटियां और मोहम्मद है और एक ईसा, उनकी तालीम के हवाले से भी हम अच्छा प्लान कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मदद फरमाएंगे।
हम्म।
और बाकी चीज़ें जो ये कि आगे क्या प्लान है, क्या सोच रहे हैं हम कि क्या होगा आगे के लिए भी अच्छा सोच रहे हैं, अच्छा प्लान है और यही काम करना है और इसको और अच्छा करने की कोशिश करेंगे, इसको थोड़ा खोलेंगे इंशाअल्लाह, कोशिश करेंगे।
हम्म। हम्म। आमतौर पे कोई तरक्की करता है ना किसी गांव वाली साइड से तो उठ के शहर की तरफ चले जाते हैं लोग ना, जब अच्छा बेटर लाइफस्टाइल है, लाइफ स्टैंडर्ड ज़रा हाई है, ठीक है।
जी जी जी।
तो क्या आपका इरादा है कि माशाल्लाह आप अच्छा अर्न कर रहे हैं और आप अफोर्ड भी कर सकते हैं शहर में आना, तो क्या आप ज़हन रखते हैं कि मैं शहर में जाऊं और वहाँ जाकर कंटेंट बनाऊं, कि आप अपने जगह पर ही रहना पसंद करेंगे?
आपने देखा होगा हमारे घर का इर्द गिर्द का माहौल काफ़ी अच्छा है वीडियो के लिए ख़ास तौर पर, और वैसे भी आबो हवा भी उधर अच्छी है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
<clears throat> तो अभी तक तो कोई ऐसा ज़हन नहीं है।
हम्म।
अर्निंग भी माशाअल्लाह हो रही है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अभी तक ये कोई ज़हन नहीं बनाया कि हम इधर से कहीं कूच करेंगे या कोई मुस्तकबिल में कोई।
हम्म।
लेकिन अगर कोई सिक्योरिटी कोई इस इशू है इस तरह के, तो इंशाअल्लाह माजिद भाई के मशवरे से फिर हिजरत भी करनी पड़ी तो करेंगे इंशाअल्लाह।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस तरह का अभी तक कोई ज़हन नहीं है, यही सौ फ़ीसद ज़हन है।
और मेरे ख्याल में आप आ, आपने अभी अभी बताया कि आप इस्लामाबाद फर्स्ट टाइम आए हैं और ये आपकी ज़िंदगी का सबसे लंबा सफ़र है।
हाँ, फर्स्ट टाइम आया। मेरी ज़िंदगी का सबसे लंबा सफ़र है ये।
ज़रूर यार <laughs>
वाह।
हाँ, एक अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारा शानदार और लंबा सफ़र है मक्का मदीना का अल्हम्दुलिल्लाह, वो सआदत भी नसीब हुई।
अच्छा अच्छा माशाअल्लाह। हम्म।
पाकिस्तान के अंदर जो है ना अ, सबसे लंबा सफ़र ये है मेरा।
वाह।
आप ज़्यादा लाहौर सियालकोट से लाहौर जाते हैं, लाहौर तो एक डेढ़ घंटे तक।
हाँ, लाहौर क्योंकि ससुराल है, आप जानते हैं वहाँ तो मजबूरी है जाना, तो वो भी हाँ वो <laughs> हाँ जी, तो वो भी तकरीबन दो साल बाद ढाई साल बाद लाहौर जाते हैं वो, तो बच्चे नानी को मिल के आ जाते हैं।
हाँ वो तो ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੁੱਲਾ ਦੌੜ ਮਸੀਤ ਤੱਕ। अच्छा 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 अच्छा। हम्म।
तो बाकी जो है ना तो ये पहला सफ़र।
अब जो हालात है, अब लोग इनसे मिलने <laughs> बच्चों से मिलने आएंगे।
हाँ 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 जी हाँ जी हाँ जी। अब वो भी ना, ये आपकी बात ठीक है, जब से ये बच्चे वायरल हुए हैं ना तो तब से एक चक्कर भी नहीं लगाया लाहौर।
जी।
हाँ जी हाँ, तो इस थोड़ा ये क्योंकि कहीं भी जाते हैं ना, ये एक सेल्फी दे दें, ये एक पिक्चर लेनी है, आप वही हैं ना, ये ज़ैनब है ना, ये दुआ के ज़ैनब के पापा है ना, तो फिर वो लोग इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं, फिर थोड़ा खुशी भी होती है और डर भी लगता है, फिर जल्दी जल्दी घर चले जाते हैं।
<laughs> वही। हाँ। हम्म।
और बाहर भी बहुत काम अब निकलते हैं। छोटा भाई है माजिद से थोड़ा बड़ा है और मुझसे छोटा है, वो सारे बाहर के काम कर रहे हैं मेरे साथ, बहुत हेल्प उनकी माशाल्लाह।
हम्म। ज़बरदस्त।
ये दोनों भाई मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बाजू हैं अल्लाह ताला की।
अच्छा, मैंने ना, मैं आपसे अभी एक्सक्यूज़ भी करना था, मैंने ना आप ज़ैनब की मोक वीडियो बनाई थी, इंस्टाग्राम पे लगाई थी।
हाँ <laughs> नहीं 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 नहीं, शर्मिंदा ना करें, कोई ऐसी बात नहीं, शर्मिंदा नहीं।
अच्छा, तो हाँ, वो ना, अच्छा मुझे ना इतने बुरे कमेंट्स आए नीचे, लेकिन आपकी फेवर में थे, ठीक है, आपकी फेवर में थे कि आपने उसको मॉक नहीं करना चाहिए था और ऐसे नहीं करना चाहिए था, वैसे नहीं करना चाहिए था, वो अच्छा कंटेंट बना रहे हैं, आप उनको, मैंने कहा मैं मॉक नहीं कर रहा, मैंने जस्ट आपकी फेम का फायदा उठाया या आप जरा चल रहे हैं, तो लेकिन वो थोड़ा सा उसको फनी कंटेंट बनाने की कोशिश की थी।
हाँ नहीं नहीं हाँ नहीं, कोई बात नहीं, कोई हाँ जी हाँ जी कोई हाँ <laughs> बहुत शुक्रिया, बहुत कोई ऐसी बात नहीं, कोई बात कोई बात आप अब हमें यहाँ बुला के शर्मिंदा तो नहीं,
हाँ, मैंने माजिद भाई से बात हुई थी।
नहीं,
नहीं नहीं, शर्मिंदा नहीं कर
कोई ऐसी
नहीं, नहीं, नहीं,
रहे, मैं, मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाह रहा हूँ भाई, जो लोग मुझे कमेंट करके कह रहे थे ना कि
बात नहीं। आप जित आप बनाएं बहुत से हाँ।
ये अपना नाम क्लियर कर रहे हैं, ये अपना नाम क्लियर कर रहे हैं।
आपने अच्छा नहीं किया।
कोई ऐसी बात नहीं भाई, जो भी बनाता है बनाने दो, बहुत से लोग बनाते हैं और माजिद भाई मुझे बताते रहते हैं।
हाँ। अच्छा, आपका कंटेंट चोरी बहुत होता है, ठीक है, आपका कंटेंट मेरे ख्याल अभी जितने मैं कंटेंट क्रिएटर्स को जानता हूँ ना, अ, बहुत ज़्यादा लोग आपका कंटेंट उठाकर उसको यूज़ कर रहे हैं हर प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, हर जगह पे आपका कंटेंट यूज़ हो रहा है।
हाँ ये तो हाँ जी जी
आप उनको कोई मैसेज देना चाहेंगे जो लोग आपका कंटेंट चोरी करते हैं?
हाँ हाँ, एक तो ये मैं मैसेज देना चाहूँगा कि जो माजिद भाई चाहते हैं, मैं अपने दिल की बात बताऊँ, मैं अक्सर ये कहता हूँ कि यार बहुत से लोग अच्छा काम करते हैं ज़िंदगी में, कर भी रहे हैं लोग सोशल मीडिया पे ख़ास तौर उलमा अपने बयान रिकॉर्ड करवाते हैं और और भी बहुत ये ये होते हैं, ये स्कूल टीचर होते हैं, बहुत अच्छी अच्छी वो स्पीच करते हैं, मोटिवेशनल होते हैं बहुत।
हम्म,
तो मैं चाहता हूँ कि ये उनकी जितनी भी ये चीज़ें हैं, ये रहती दुनिया तक ना जो भी इस पे अमल करेगा ना
हम्म,
हम्म।
उसको सवाब पहुँचेगा। मैं आपको कहूँ नमाज भाई पढ़ा करो, आप पढ़ेंगे मुझे सवाब मिलेगा, आपको तो यकीनन मिलेगा। तो मैं ये ज़हन बस रखता हूँ थोड़ा कि अगर मेरी वीडियो तकरीबन सौ फीसद ना कहें इस्लामिक है, लेकिन ये भी नहीं कोई कह सकता ये गैर इस्लामिक है।
हम्म, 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 हम्म,
तो बस मैं थोड़ा ये ज़हन रख सोच रखता हूँ यार जितने भी लोग इसको लेना चाहते हैं वो ले लें, चलो इसमें कोई अगर कोई थोड़ी बहुत नेकी है मुझे तो मिलेगी ना।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
ये थोड़ा ये अर्निंग का थोड़ा ये कमी ऊँचे नीच होता रहता है कोई, तो ये मुझे लोग मशवरा देते हैं कि भाई आप इस तरह का ये थोड़ा ना लोगों को कहें कि यार हमारा कंटेंट यूज़ ना करें, या किसी की मेहनत कैश ना करवाएं, ये हमारी मेहनत है हमें कैश करवाने दें।
I think हम्म,
तो दोस्तों से कहें, अपने फ़ैन से कहें इनको स्ट्राइक भेजें, इनको जो है ना वो।
रिपोर्ट करें, तो इनको अनफ़ॉलो करें।
हम्म।
तो मैं कहता हूँ यार कोई बात नहीं यार, हमारी दुआएँ सबके साथ हैं, बस काम करो, अच्छा करने की कोशिश करो, कोई अच्छा कर रहा है उसको आगे शेयर करो और ख़ुद भी अच्छा करने की कोशिश करो, बस।
I think मैं और ये जो आप बात कर रहे हैं, आप यकीन मानें कि ये एक ऐसी चीज़ है, मैं हैरान इस बात पे हूँ कि आपने एक साल के अंदर इसको फिगर आउट कर लिया है। I can tell your audience को कि
हाँ जी।
सही बात है, बहुत सारे नहीं समझ।
लोग कितने सालों लगा देते हैं, उनको ये चीज़ समझ नहीं आती, because वही वाली बात है कि आप किस किसको रोक सकते हैं। और at the end of the day एक चीज़ रियलिटी ये है कि चूंकि आपका एक, एक बिग चंक, एक फोकस जो है वो इस्लामिक कंटेंट पे है, अगर चोरी होकर आगे बढ़ता है तो आपको ना सिर्फ सवाब मिलेगा बल्कि वही वाली बात है कि जितना आगे जा रहे हैं उतना आप ही की मशहूरी हो रही है, अगर चोरी भी हो रहा है।
हाँ हाँ जी। मैं मैं समझता हूँ आज तक हमें इस चीज़ का कोई नुकसान नहीं हुआ।
हाँ। हम्म।
Day by day, day by day हमारे साथ बेहतर ही हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाअल्लाह जो भी ये काम लोग कर रहे हैं, मैं तो दुआएँ करूँगा कि चलो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, कोई अच्छी बात पहुँच जाए कोई।
हम्म, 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 हम्म।
आपकी बात दुरुस्त है अरशद भाई। देखिए मेरा भी बहुत ज़्यादा लोग कंटेंट चोरी करते हैं, लेकिन मैं उनको कहता हूँ कि यार आप चोरी कर लो ठीक है, लेकिन आप क्रेडिट दे दिया करो। समटाइम उसका नुकसान भी होता है। मैं यूट्यूब पे वीडियो डालता हूँ, मुझसे पहले लोगों ने टिकटॉक पे डाली होती है, इंस्टाग्राम पे डाली होती है, मैं अगले दिन जाके डालता हूँ, ठीक है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है।
हाँ जी, हाँ जी। ये आपकी बात बात बिल्कुल ठीक है। वैसे मैंने मेरा जो ज़हन था मैंने वो आपको बताया, लेकिन जो हमारे फ़ैन हैं या जो लोग इस तरह का काम करते हैं, बज़ाते ख़ुद इंसान होने के नाते उनको ये चीज़ सोचनी चाहिए थोड़ा। बेशक इस चीज़ का मैं ये सोच रहा हूँ कि मुझे इस दुनिया में नहीं तो आख़िरत में कुछ फ़ायदा होगा, कुछ परसेंट चलो, लेकिन दुनिया में इसका नुकसान हो रहा है।
हम्म।
हाँ, नुकसान भी हो रहा है।
अच्छा, नुकसान भी हो रहा है आपको इसका हुआ?
अभी पिछले दिनों हमारा टिकटॉक का अकाउंट वो जो था डिलीट हो गया था।
क्यों?
वो इन्हीं हरकतों की वजह से कि लोग जो हमारी वीडियो है ना मुख्तलिफ
ओह अच्छा, आपसे पहले टिकटॉक पे डाल देते थे तो वो
अब बस यही करते हैं ना। तो ये मेरा तो ज़हन यही है कि यार चलो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुँचे, तो लेकिन इसका नुकसान भी होता है ना, तो
शरीफ आदमी की, की दुनिया नहीं है भाई ये। हम्म।
ओ, अ, जो, जो बंदा ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर उसका अकाउंट ही उड़वा दिया है जो, जो कॉपी कर रहा है, अंदाजा करें यार।
हमारा हाँ हाँ जी। हाँ जी, तो इस चीज़ का फिर बाद में दुख होता है यार, लोगों को कहें कि बाज़ आ जाओ कि ना कहें।
हाँ।
तो अगर हम नहीं भी कहते तो ये ख़ुद लोगों को ऐसा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है, ये किसी का कंटेंट यूज़ करने से उसको नुकसान होता है।
हम्म।
तो अगर ये ख़ुद लोग ख़्याल करें तो थोड़ी मेहरबानी होगी, वरना कोई बात नहीं है, दुआएँ हमारे।
चले जी, हम इसको विटी टॉक को वाइंड अप करना चाहेंगे।
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी
माशाल्लाह बड़ी अच्छी कन्वर्सेशन आपके साथ गई। हमज़ा भट्टी का बहुत शुक्रिया, मेरे पास आए, बड़ा अच्छा मुझे लगा और हमने मिलकर एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म की कन्वर्सेशन जो है ना वो की।
हाँ जी
बस जाते जाते एक आखिरी सवाल आपसे है कि अ, हर एक की कामयाबी के पीछे कुछ ना कुछ लोगों का जो है सपोर्ट होती है, और जब ऐसा भी होता है कि बहुत सारे जब कामयाब होते हैं उसके बाद आपको जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं, जो, जो ऑलरेडी कामयाब होते हैं, वो आपको सराहते हैं और आपको जो है ना वो सपोर्ट भी करते हैं।
हाँ जी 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 जी
तो आप लोगों की इस जर्नी में एक तो माजिद भाई का बहुत अच्छा सपोर्ट रहा है जो कि आपको बैक एंड पर करते रहे हैं, राइट, और उन्होंने आपको पुश किया।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, बहुत, हाँ जी, बहुत।
इसके अलावा और कौन-कौन से लोग हैं जिन्होंने आपकी जर्नी में हेल्प की और अभी भी कर रहे हैं, तो आप अपने ऑडियंस को बताएं ताकि उनको एक क्रेडिट चला जाए।
हाँ जी, सबसे पहले तो अल्लाह ताला की मेहरबानी, उसकी रहमतें हैं, माँ बाप की दुआएं हैं, आप लोगों का प्यार है, माजिद भाई की माशाल्लाह पूरी सपोर्ट है मुझे।
बिल्कुल, बेशक।
और मैं समझता हूँ कि आज मैं जो कुछ भी हूँ ना, उसमें बहुत ज़्यादा हिस्सा मेरे माजिद भाई का है, छोटे भाई का, बहुत ज़्यादा।
हम्म।
और फिर उसके बाद जब हम थोड़ा ऊपर आए हैं, अप हुए हैं, थोड़ा फेमस होना शुरू हुए हैं, उसके बाद लोगों ने बहुत सराहा हमारे काम को, फिल्म इंडस्ट्री के लोगों ने, सोशल मीडिया के लोगों ने, ख़ास तौर पे आप लोगों ने, और Umar Saleem शेख साहब का नाम है, आप और हमज़ा भट्टी साहब हैं, आपका नाम है।
आपके साथ मोहब्बत करने वाले।
ये नहीं कि आप मेरे सामने बैठे हैं तो इसलिए कह रहा हूँ, वाकई बहुत सपोर्ट है आप लोगों की। और भी बहुत से नाम, मेरा ख्याल है यही वजह है कि सबसे पहले मैं आपके पास आया हूँ।
नहीं, बहुत शुक्रिया।
हाँ जी, आप लोगों का बहुत ताउन है, आप लोगों का बहुत ताउन रहा हमारे साथ माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
We we हाँ, we are honoured.
आगे भी हम इंशाअल्लाह दोस्त बन के, भाई बन के चलेंगे। और भी जब हमारे ख़ास तौर पे ये पाँच मिलियन सब्सक्राइबर हुए थे, बहुत से लोगों ने माशाअल्लाह जो काम कर रहे हैं, जिन जो बहुत बड़े बड़े हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, फिल्म इंडस्ट्री से हों या दूसरे यूट्यूबर हो या कोई टिकटॉकर हो, सबके मैसेज आते हैं, बहुत सारे लोगों के आते हैं।
हम्म। हम्म।
फिल्म इंडस्ट्री से सहीफ़ा जब्बार खटक साहब हैं, उनका मैसेज आया, और अजलान शाह साहब हैं, और इंडिया से वो ज़ाकिर भाई हैं, हाँ हाँ जी, समीर Sameer Khan Sameer खान साहब हैं, वो रजत मेहगा साहब हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, ताकि वो कॉमेडियन Zakir Khan, stand up comedian हाँ। हम्म। हम्म।
और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में में से जब पाँच मिलियन सब्सक्राइबर हुए थे यूट्यूब पे हमारे, तो डकी भाई हैं, सात भाई, जिनका चैनल यूट्यूब पे डकी भाई के नाम, उन्होंने हमें मैसेज किया, बड़ी खुशी हुई माशाअल्लाह।
हम्म, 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 जी, जी, बिल्कुल। ओके, वो एक कंपटीटर।
हाँ जी, तो और भी बहुत से लोग हैं जिनके मैं नाम नहीं जानता, बहुत से ऐसे ममालिक हैं जिनके नाम भी मैं पहली दफ़ा पढ़ता हूँ कमेंट्स में या पहली दफ़ा सुनता हूँ, तो बड़ा लोग प्यार करते हैं माशाअल्लाह।
<laughs> हम्म। अच्छा। अच्छा, आपकी वीडियो को वो तन्मय भट्ट ने अ, आपकी ऑडियो यूज़ की है, कुशिला
हाँ।
हाँ जी।
अ, वो अ, तन्मय भट्ट और एक दो क्रिएटर्स और हैं, वो सेलिब्रिटीज़ हैं, बड़े टॉप के कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उन्होंने आप हाँ।
हाँ। हाँ ज, जब मैं अपना कंटेंट देखता हूँ ना, तो जिस जिस शोबे के लोग मेरा वो वॉइस अपना यूज़ करते हैं साउंड, तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ, अच्छा यार ये लोग भी जो है ना मेरा कंटेंट देख रहे हैं, बड़ी खुशी होती है।
<laughs> आपने एक क्रेडिट मिस कर दिया, जो कि आपको सबसे पहले मेंशन करना चाहिए था आपकी जर्नी में।
तो अल्लाह ताला जी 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 मैं ज़रूर एक्सक्यूज़ करूँगा इंशाअल्लाह।
आपके साथ सोया हुआ है।
<laughs> माशाअल्लाह हज़रत आपसे माज़रत चाहते हैं हम <laughs> शहनशाह आलम, तो वो शायद ख्वाब में देख रहे हों ये।
<laughs> हाँ, नहीं, माशाअल्लाह, वही मासूमियत चेक करें उसके चेहरे पे, बैठी बैठी सो गई।
हाँ जी पापा,
हमने इसे बातें करनी थी लेकिन वो सो गई। चले कोई बात नहीं।
हाँ जी हाँ, स्टार्ट में तो इसकी आंखें खुली हुई थी, अब बंद है माशाअल्लाह।
हाँ, सो गई।
चलें इसका गिला करेंगे, इस पर फिर कोई रील बनाएंगे। हाँ हाँ।
<laughs> तो माजिद माजिद भाई माजिद भाई इतना ज़िक्र हो गया बार बार माजिद भाई मुझसे निकल है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ
तो अरशद भाई थैंक यू सो मच आप यहाँ पर आए बहुत अच्छा लगा वी आर ऑनर्ड और आपसे बात करके आपकी सादगी हमें बड़ी मुतासर की आपकी सादगी ने और बच्चों से मिलकर बड़ा अच्छा लगा। और ये मेरी पूरी टीम बैठी हुई है माशाल्लाह आज वैसे छुट्टी पे होते हैं एक दिन कोई छुट्टी तो एक दिन आज सारी टीम आई हुई है फुल अटेंडेंस है आज।
हाँ जी, माशाअल्लाह, हाँ, माशाअल्लाह। मुझे
तो ये लोग भी आप लोगों से मिल रहे हैं और बड़े एक्साइटेड थे सब लोग। तो thank you so much for coming और मैं चाहूँगा कि हमज़ा भट्टी जो है ना इसको वाइंड अप करें ताकि इसको हम
हाँ जी।
नहीं, थैंक यू सो मच और
आप आप ना वो सीटीए बड़ा अच्छा देते हैं लाइक करें सब्सक्राइब करें वो वो मैं तुमसे करवाता हूँ।
<laughs> हाँ, वो भी हम देते हैं, but I think first before I go before we go हम सिर्फ अपनी तरफ से नहीं आई गेस बल्कि आई गेस दुनिया में एक बिग चंक ऑफ ऑडियंस है जो इस टाइम पे आप जब आप ये देखेगी तो वो आपको थैंक यू करेगी। जिस तरह आपका कुछ कंटेंट देख के ना किसी के दिन खराब गुजर रहा था वो वो अच्छा बन जाएगा, ओनली बिकॉज़ के ना वो एक एक कॉमिक कॉमिक एलिमेंट आएगा या ऐसा एलिमेंट आएगा।
हाँ जी, हाँ जी, भैया हाँ जी।
तो भाई thank you to the audience for watching. I am hopeful कि हम आपको इस तरह के और जो है मशहूर शख्सियात से मिलवाते रहेंगे।
हाँ जी।
तो अगर कंटेंट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जो भी है सब कुछ ठोक डालो प्लीज़।
हाँ, और एक एक बात मैं यहाँ अपने फ़ैन से कहना चाहूँगा कि काफ़ी अरसे से तकरीबन हमें बहुत से लोग बुला रहे हैं, तो माजिद भाई मेरे साथ शेयर करते रहते हैं। हमारा मज़ाज नहीं है बाहर निकलने का, आपको पता है हमारे घर का कंटेंट, तो दिल भी नहीं करता, इस तरह की तबीयत भी नहीं। और जो हमारी तबीयत के बराबर बराबर थे ना, मुताबिक थे, तो उनके पास हम सबसे पहले आए हैं आपके पास।
बहुत
Thank you so much
तो मैं अपने फ़ैन से कहूँगा कि आप भी इन लोगों से प्यार करें, बहुत अच्छे लोग हैं, मुझे बहुत बज़ाते खुद बहुत अच्छा लगा यहाँ के खाना खा के, आप लोगों से बात करके, इंटरव्यू करके,
शुक्रिया sir, thank you, thank you sir.
अभी तो कल पब्लिक
बहुत ही अच्छा।
कल
मीटअप भी हम करने जा
अभी हाँ
तो पब्लिक मीटअप तो
रहे हैं अब तो मज़ा आएगा।
जी, हाँ, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, हाँ जी, इंशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
इंशाअल्लाह जल्द। Thank you so much sir, thank you for coming, thank you.
ओके दोस्तों तो ये था आज का वीडियो टॉक।
Okay ji.
इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा और इस तरह के मजीद कंटेंट में फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो टॉक में। बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।